जैसे मैं वर्ड बोलता हूँ जीनियस, तो आपके माइंड में एक इंसान आता होगा सर एल्बर्ट आइंस्टीन। लेकिन क्या आपको पता है आप भी जीनियस हो सकते हो, आप भी वो इंसान हो सकते हो जिसका आईक्यू छप्पर फाड़ है। कैसे पता लगता है? इंसान की आदतों से पता लगता है। तो अगर आपके पास ये आदतें हैं तो ये बताती हैं कि आपका आईक्यू बहुत ज़्यादा अच्छा है और आप काफ़ी ज़्यादा इंटेलिजेंट इंसान हो। आदत नंबर टेन, लेफ्ट हैंड लोग। अगर आप लेफ्ट हैंड यूज़ करते हो या अगर आप कोई भी चीज़ लेफ्ट हैंड से करते हो, लेफ्ट हैंड ही हो, तो ये बताता है कि आप काफ़ी ज़्यादा क्रिएटिव हो as compare to right hand के लोगों से। और ये मैं नहीं कह रहा, ये रिसर्च कह रही है जो कि अमेरिका में हुई थी। ऐसे लोग काफ़ी क्रिएटिव होते हैं, काफ़ी ज़्यादा हार्डवर्क होते हैं। अपने आसपास देखना, लेफ्ट हैंड ही कुछ ज़्यादा ही क्रिएटिव होते हैं। फैक्ट नंबर नाइन, दूसरों पर जल्दी ट्रस्ट कर लेना। अगर आप ईजिली लोगों पे ट्रस्ट कर लेते हो, आप ईजिली लोगों पे विश्वास कर लेते हो, तो ये बताता है कि आप काफ़ी ज़्यादा बुद्धिमान हो। क्योंकि जो इंसान इंटेलिजेंट होता है ना, वो फैक्ट्स को चेक करता है और उस पर भरोसा भी करना शुरू कर देता है। और किसी और पे ट्रस्ट करने का मतलब ये होता है कि आप ट्रस्ट करना जानते हो। जो लोग किसी पे ट्रस्ट नहीं करते वो खुद पे भी ट्रस्ट नहीं कर पाते और at the end of the day वो हमेशा नेगेटिव होकर रह जाते हैं और उनको लगता है कि मैं तो कुछ कर ही नहीं पाऊंगा, वो हमेशा अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। Fact number eight, worry more. अगर आप बहुत ज़्यादा चिंता करते हो, आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग करते हो, आप ये सोचते हो कि मेरी ज़िंदगी में क्या होगा, मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, मैं कुछ कर पाऊंगा भी या नहीं कर पाऊंगा, तो ये बताती है कि आप एक इंटेलिजेंट इंसान हो। देखो, अगर आप कुछ सोच रहे हो, कुछ ज़्यादा ही सोच रहे हो, तो वहाँ पर आपकी मेमोरी यूज़ हो रही है या कि आपका आईक्यू यूज़ हो रहा है, आपका दिमाग यूज़ हो रहा है। जो इंसान कुछ भी नहीं करता वो ओवर थिंकिंग कर ही नहीं पाएगा, क्योंकि उसको कोई लेना देना ही नहीं है, वो बस मस्ती कर रहा होता है। तो अक्सर जो लड़का आपके ग्रुप में ऐसा हो कि ज़िंदगी में मस्ती करो, इसीलिए ज़िंदगी का नाम है यही है, ऐश करो मौज करो, वो इंसान दिमाग वाला नहीं है, बल्कि वो लड़का दिमाग वाला है जो बोल रहा है मेरे को बहुत परेशानी है, मुझे कुछ अपनी ज़िंदगी में करना है। और चांसेस बढ़ जाते हैं उस इंसान के जो परेशान है कि वो आगे आने वाले टाइम में कुछ उखाड़ पाएगा। फैक्ट नंबर सेवन, फोकस। अगर आप चीज़ों पे फोकस करते हैं या कोई चीज़ ऐसी करते हैं जो वो आप करते हैं तो डूब जाते हैं। आपको कोई पैशन है जिसमें जो आप वो काम कर रहे होते हो, आसपास का आपको पता नहीं होता आसपास लोग क्या कह रहे हैं क्या कर रहे हैं, कोई कितना ही मना कर ले आपको करनी है। हो सकता है पेंटिंग हो, सिंगिंग हो, डांसिंग हो, कोई स्पोर्ट हो सकता है, कोई भी चीज़ हो सकती है। तो आप एक इंसान ऐसे हो जिसका आईक्यू काफ़ी अच्छा खासा है। Fact number six, bigger picture. अगर आप खुद से सवाल पूछते हो, आप बड़ी पिक्चर देखने की कोशिश करते हो ज़िंदगी के बारे में, आप ये पूछते हो कि ज़िंदगी में हम क्या करने आए हैं, क्या मकसद है हमारा, जब ये पूछते हो आप तो ये बताता है कि आप एक हाई आईक्यू इंसान हो। क्योंकि जो लो आईक्यू वाले होते हैं ना, वो ज़िंदगी के ढर्रे पे चल रहे होते हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो सेम चीज़ ज़िंदगी में बार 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 कर रहे होते हैं। सुबह सात बजे उठते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, ऑफिस जाते हैं, या कहीं भी, भी अपना बिजनेस सेटअप कर रखा वहाँ जाते हैं, वही सेम पैटर्न करते हैं, फिर रात में सो जाते हैं, फिर सुबह उठते हैं और यही चीज़ें करना शुरू कर देते हैं। आपकी लाइफ में डाइवर्सिटी होनी चाहिए, आपकी ज़िंदगी में डे टू डे लाइफ में आपको कुछ चीज़ें नई नई करनी है। अगर ये आप करते हो तो आपका आईक्यू थोड़ा ज़्यादा अच्छा है। पॉइंट नंबर सिक्स कि आप बिल्कुल भी गिव अप नहीं करते, you never give up. अगर आप कभी गिव अप नहीं करते, आप इतनी जल्दी हार नहीं मानते, आपको पता है कि यार कोई दिक्कत नहीं है, चीज़ें तो बनी ही है फेल होने के लिए। अगर मैं कोई नई चीज़ करूँगा तो हंड्रेड परसेंट तो कुछ भी नहीं होता, फेल मैं हो सकता हूँ, लेकिन उन गलतियों से मेरे को सीखना और ज़िंदगी में आगे बढ़ना है। तो ये बताती हैं कि आप एक हाई आईक्यू इंसान हो। Point number four, problem solving ability. अगर आप प्रॉब्लम सॉल्व करना जानते हो, आप प्रॉब्लम्स के ऊपर फोकस करते हो, इसका मतलब आप एक इंटेलिजेंट इंसान हो। जो कि इंटेलिजेंट नहीं होते ना, वो हमेशा सॉल्यूशंस पे नहीं देखते हैं, हमेशा प्रॉब्लम्स पे देखते हैं। उनको लगता है अरे ये प्रॉब्लम है, अब मैं क्या करूँगा यार, ये इतनी बड़ी प्रॉब्लम है, अरे प्रॉब्लम, अरे प्रॉब्लम। लेकिन जो हाई आईक्यू वाला इंसान होगा ना, वो इस पे नहीं ध्यान देगा कि प्रॉब्लम क्या है। वो बोलता है अच्छा प्रॉब्लम तो हो गई, अब सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन ऐसे हो सकता है, सॉल्यूशन सॉल्यूशन सॉल्यूशन। अगर आप सॉल्यूशन पे फोकस करते हो तो it shows कि आप एक हाई आईक्यू इंसान हो। Point number three, they know their priorities. अगर आप अपनी प्रायोरिटी को जानते हो, आपको पता है कि इस टाइम पे आपके लिए क्या करना ज़रूरी है, तो आप एक हाई आईक्यू इंसान हो। मैं हमेशा कहता हूँ, अगर आप कॉलेज में हो तो हो सकता है कि आप ज़िंदगी में सारी मस्ती करो, आप दारू पियो, लड़कीबाजी करो, सब कुछ करो, बंक करो, लेकिन ये चीज़ ज़रूरी हो जाती है कि आप कॉलेज जिस काम के लिए जा रहे हो उस चीज़ को पहले प्रायोरिटी दो। आपको पढ़ना ज़रूरी है, अच्छे मार्क्स आना ज़रूरी है, उसके लिए आपको जो, जो करना वो करो ना। अगर आपके पैसे कमाने की उम्र है तो पैसे कमाओ, नशेबाजी में मत धुत रह जाओ। पैसे कमाना अगर आपकी प्रायोरिटी है तो पैसे कमाओ। तो आपको अपनी प्रायोरिटी के हिसाब से चलना चाहिए, और अगर आप अपनी प्रायोरिटी पे ध्यान देते हो तो it shows कि आप एक हाई आईक्यू इंसान हो। Point number two, positive attitude. अगर आपका एटीट्यूड पॉजिटिव है, आप पॉजिटिविटी पे ध्यान देते हो, आप लोगों की अच्छाइयाँ देखते हो, लोगों को अच्छी एडवाइस देते हो, लोगों से नहीं जलते इतनी ईजिली, तो it shows कि आपका आईक्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। And last but not the least, fact number one, अगर आपके फ्रेंड्स कम हैं, इंट्रोवर्ट हो, आसपास ज़्यादा लोगों से बात नहीं करना जानते, कम दोस्त हैं लेकिन अच्छे दोस्त हैं, it means कि आपका आईक्यू काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। क्योंकि बताया था मैंने, आप फोकस करते हो क्वालिटी पे ना कि क्वांटिटी पे। आपको पता है दस फालतू के दोस्त बनाने से कुछ भी नहीं होता, बल्कि दो दोस्त ऐसे हों जो कि हमेशा ज़िंदगी में काम आए, वो अच्छा दोस्त होता है, वो सच्चा दोस्त होता है। तो ये बताता है कि आपका आईक्यू अच्छा है। वीडियो में ज़रूर बताना कि आपके साथ कितनी सारी क्वालिटीज़ मैच हुई।